एक से फूर पर तरीका कोशन नमर फिफ्ट उसमें यह कह रहा है कि एक लड़की यह शेफाली उसको जब इंगलिश और मैक्स के मांक्स का टोटल देखा गया तो वह 30 आया ठीक है फिर बाद में उसके तो मैक्स में पहले जितने ही मांक्स ते वह मालूम नहीं लेकिन बाद मे 2 add हो गए मांक्स और एंग्लिश में 3 कम हो गए मांक्स ठीक है उसके कम हो गए उसके मांक्स को एक्स मांगर्णी तो English के marks कितना हो गए 30 माइनस एक्स टोटल ठटी दे रखें अगर उसमें Max के X हैं तो English के कितना हो गए 30 माइनस X आगे solve करते है मुझे बोला है कि Max में marks add हो गए Max marks इस इकल्स टो X प्लस 2 English marks 30-3 यह होगा 27-3 और जब बॉला है इनका प्रड़क्रत नहीं करते है 210 तो एक्स प्लस 2 और 27- प्रड़क्रत नहीं करते हैं 210 विद्व कर लेते हैं तो 27 x लेता है यह ब्लस का है तो टुटी-फाइब अगर आप ज्यान से देखे तो यह एक्स स्वाइब नेगिटिफ कर तो मैं इसको पॉजिटिव का चाहता हमेशा मैंने पहले जितने भी वीडियो हैं हमने जब फॉर्म वाली वीडियो करी थी उससे पहले सेकंड चेप्टर की वीडियो थी उसमें बताया गया था कि कॉट्रेटी एक्विशन के एक्स स्क्वायर होता है कोफिशंट था है वह पॉजिटिव रहना चाहिए तो यह सारी टम्स को मैं उस तरह ले जाता हूं ना कि इसको इदर लाओंगा उससे मेरे मेहनत बच जाएगी तो टू वन जीरो माइनस टूंटी फाइव एक्स प्लस एक्स स्क्वायर माइनस फिफ्टी फॉर्म हो चुकी है मुझे इसका पहले नेचर फाइंड आउट कर लेता हूं फिर इसका कॉड्रिटिक फॉर्मला से इसके रूट्स भी सॉल्फ कर लेंगे तो एक की वेलु मुझे दे रखी है 1B की वेलु दे रखी है माइनस टूंटी फाइव और सी के लिए रखी है 156 सॉल्फ कर लेते हैं पहले इसका डी दिस्क्रिमिनिट निकाल लेते हैं स्कॉर माइनस 4A C डी इसज़िए डी पी का स्कॉर यानि माइनस टुंटी फाइव का स्कॉर माइनस 4 in 2 1 into 156 156 को 4 से मल्टिप्लाइ करें तो आएगा 4 2 माइनस 6 24 और यह आगह 6 25 तो दी की वैली आ गई 1 तो यानि डी जो है वह ग्रेटर क्या है जीरो से यानि इसके जोर रूट से हैं वो रियल भी है और डिफरेंट भी है इसके जोर दौनों वैलिए आएंगी एक्स की वो रियल भी आएंगी और डिफरेंट भी आएंगी मैं कॉट्रेटिक फॉर्मिला लगा लेता हूं इसको थोड़ा से रेस कर लेते हैं फिर कॉट्र प्लस माइनस अंडरोट डी यह स्वरी भी ठीक है डी की वैलिव मिर पास आगई one upon two multiply a की वैलिव मिर पास थी one solve कर लेते हैं यह आगे 25 positive का minus minus plus plus minus root one की value one होती है upon two तो इसको एक बार positive का लिख लेते हैं 25 plus one upon two and 25 minus one upon two तो इदर से आगई 25 प्लाज 1 26 यानि 13 X की वैल्यू और यहां से आगई 25-1 24 यानि 12 तो X की वैल्यू आगई 13 एक आगई 12 अब आपके जो मार्क्स हैं मैक्स में अगर आप खुद की बात करें 9 में 10 में तो आपके मार्क्स यहां तो 12 आ सकते हैं 13 आसकते कोई एक मांग्स या सकते हैं यहां तो X की दो वैल्यू यहां निमाइक में 13 आ यहां तो 12 मांग्स आ अगर मैक्स में 13 मांक्स आ रहे हैं if max मांक्स आर 13 then English marks है इस्टिकल्स तो 30-13 30-13 ओ तो 17 तो English में कितने हारे 17 अगर इफ मैक्स माक्स आर 12 देन इंग्लिश माक्स तो इंग्लिश माक्स कितने होंगे वो बताने मुझे इंग्लिश माक्स सब्सक्राइब कर देगे तो हमारा आंसर यह वाला हो जाएगा पॉजिटिव वाला इन दोनों पॉजिटिव हैं तो में दोनों की कंडिशन के साब से नीचे की स्टेट्मेंट जरूर मेंशन करनी पड़ेगी